हेलो दोस्तों, मैं सौरभ हार्दिक स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार The Solution Institute पे। तो आज हम लोग बात करने वाले भाई जो हमारे पास एएलपी की क्लास जो चल रही थी, रेलवे मैथ की क्लास जो है, परसेंटेज की क्लास नंबर 14 होने वाली है और इस बैच की क्लास नंबर जो है 32 है, 32 है। पीछे हमारे पास 31 क्लासेस हो चुकी हैं, जिन्होंने अभी तक वो क्लासेस नहीं देखी वो सभी लोग चैनल की प्लेलिस्ट पे चले जाएंगे और वहां से आप वो सारी क्लासेस देख लेंगे, ठीक है भाई। और पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, पीडीएफ के लिए आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, वहां से आपको सारा जो पीडीएफ है वो आपको मिलता रहेगा, ठीक है भाई। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज वो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं अपने आगे के बारे में। तो आइए देखते हैं आगे अपना आज का क्वेश्चन। चलिए भाई, आज का अपना जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर है 111। तो क्वेश्चन नंबर 111 के बारे में हम लोग यहाँ से बात करेंगे। तो क्वेश्चन को आप लोग भाई ध्यान से पढ़ लीजिए, ठीक है। चलो, दो उम्मीदवारों के बीच, देखो कल आपको बेसिक बताया गया था चुनाव का कि तीन तरीके के बस क्वेश्चन बनते हैं और कुछ नहीं होता है। तो जो लोगों ने कल की क्लास नहीं देखी है बेसिक वाली, वो क्लास देख लेना मेरे दोस्त, है ना, जिससे आपका बेसिक क्लियर रहेगा। अब देखो, दो उम्मीदवारों के बीच एक चुनाव में 15% मतदाताओं ने वोट नहीं डाला, ठीक है, डाले गए वोटों में से 10% अवैध पाए गए, सफल उम्मीदवार को वैध मतों का 55% मिला। देखो क्या हुआ, सफल उम्मीदवार जो था उसको वैध मतों का 55% मिला है। बात को समझना जरा, है ना। तो जब क्या होता है, वैध मतों का वोट अगर दिया जाता है, दो केस होते हैं, एक वैध मतों का वोट दिया जाएगा या फिर कुल मतों का, है ना, कुल मतदाताओं का, वैध मतदाताओं का या फिर कुल मतदाताओं का। जब कुल मतदाता बोलता है तो हम लगाते हैं चेन रूल, है ना, यानी हम पूरा सिस्टमेटिक ढंग से चलते हैं। लेकिन जब वैध मतों का बोल दे तो हम इसमें सीरीज रूल लगा सकते हैं, है ना। देखो कैसे, हमें नहीं पता कितने मतदाता थे, लेकिन उसमें से 15% मतदाताओं ने वोट को नहीं डाला, यानी 85% ने डाला। किसने डाला? 85% लोगों ने वोट को डाला, ठीक है भाई। उसके बाद 10% अवैध पाए गए, यानी अब देखो हमने क्या किया कि इस एक्स का जो भी होगा उसमें से 15% नहीं डाले, यानी 85 डाले, तो 85 हमने निकाला। अब ये जो हमने निकाला इसमें 10% अवैध पाए जाएंगे, है ना, 10% अवैध होंगे, यानी वैध कितने होंगे, 90%, है ना, 90% कितने होंगे, 90% वैध होंगे, ठीक है। अब चलो, तो ये हमारे पास जो आ गया, ये हमारे पास वैध वोट आ गए, वैध मतदाता आ गए कि नहीं आ गए। हमने 15% हटा दिया, 85% बचे, 10% अवैध थे, हमने 10% हटा दिया, हमारे पास कितने बचे, हमारे पास 90% बचे। सफल उम्मीदवार को वैध मतों का 55% मिला। अब देखो जरा एक बात बताओ, वैध मत कुछ भी हो, हमने मान लिया कि भाई वैध मत कुछ भी है, है ना, हमने यक्स मान लिया, चलो ठीक है। तो आपको एक चीज बताई गई थी कि वैध मत जब भी बोलेगा, वैध मत का 55% मिला और वो इतने से बहुमत से जीत जाता है, तो इसका मतलब ये होता है कि वो जो वैध मत थे वो अपने आप पे 100%, क्योंकि जीत और हार वही डिसाइड करेंगे, है ना, वैध मत ही जीत और हार डिसाइड करेंगे। तो हम क्या करते हैं कि भाई अगर एक कैंडिडेट 55% ले गया है तो दूसरा 45% ले जाएगा, ले जाएगा कि नहीं? जो वैध मत होंगे वो अपने आप पे हंड्रेड परसेंट होंगे, क्योंकि चुनाव वही डिसाइड करते हैं। बात आप समझ रहे हैं? तो पचपन परसेंट ये ले गया तो पैंतालीस दूसरा ले जाएगा। अब देखो हमें कैसे पता चलेगा ये कितने से आ रहे हैं? पता चला हमें कि ये दस परसेंट से आ रहे हैं, दस परसेंट से आ रहे हैं जो कि छह हजार एक सौ बीस है। भाई जो दूसरा कैंडिडेट है वो कैसे हारा है? वो हमारा तब हारा है जब वो दस परसेंट से पीछे है। बात आप समझ रहे हैं? वही चीज। तो अगर हम इस वैध मत का दस परसेंट निकाल लें, है ना, ये जो गैपिंग है वैध मत का अगर हम दस परसेंट निकाल दें, क्योंकि यही दस परसेंट ही तय करेगा, समझ रहे हो? वैध मत जो भी था, ये था वैध मत, वैध मतों में से, है ना, हमने पचपन परसेंट तो ले गया विनर जो था, लूजर को पैंतालीस मिला, यानी गैपिंग दस की है। जो गैपिंग है वैध मतों में वही क्या करेगी, वही क्रिएट करेगी कौन सफल है, कौन मतलब कि जीता कौन हारा। तो ये वैध मत थे, इसका जो दस परसेंट है वो कितना है, वो है हमारे पास छह हजार एक सौ बीस। बस हो गया हमारा काम, है ना। आप एक चीज हमेशा याद रखना, जब भी वैध मत का बोलेगा ना तो हम उसी वैध मत को हंड्रेड परसेंट मानते हैं। बात को ये समझना जरूर, ठीक है। कल आपको सब कुछ बताया गया है, आप कल की क्लास जरूर देखें। चलिए अब हमें बस इसको डिवाइड करना है और हमें कुछ नहीं करना है। तो भाई मेरे दो जीरो से इन दो को हटा दो, ठीक है। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, क्या हम नौ से इसको डिवाइड कर लें? चलिए नौ से हम डिवाइड कर लेते हैं इसको। तो आ, कितना बार जाएगा, नौ छह के चौवन, है ना, नौ छह के चौवन, बचेगा सात, तो नौ अठे बहत्तर यानी छह सौ अस्सी हो गया। अब देखो हम क्या इसको सत्रह से डिवाइड कर सकते हैं, सत्रह चौको अड़सठ, ठीक है, हाँ ये सत्रह से पांच बार डिवाइड हो जाएगा, ये सत्रह से चार बार डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। चलो हाँ चलिए अब हम क्या करते हैं, पांच से हम इसको डिवाइड कर देते हैं बीस बार। तो देखो x बराबर क्या आएगा, इधर तो हमारा चालीस है, ठीक है, ये बीस ऊपर जाएगा, ये सौ ऊपर जाएगा, और नीचे हमारे पास कुछ भी नहीं बचा है, है ना, क्योंकि ये सब उठ के उधर जाएंगे और इधर हमारे पास कुछ है ही नहीं। तो x बराबर कितना आ गया, चार दूनी आठ और ये चार जीरो, यानी कि अस्सी हजार। बात आप समझ गए। तो सूची में नामांकित मतों की संख्या कितनी थी, अस्सी हजार थी, और हमसे वही पूछा था, हमने बता दिया कि भाई सी नंबर अस्सी हजार है। कोई दिक्कत है यहां तक किसी को? किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है मेरे दोस्त। बताओ सूची में मतदाता कितने हुए, अस्सी हजार हुए, ठीक है भाई। बोलो किसी को कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि हमने माना है एक्स, इसलिए हमें यहाँ सौ का गुणा उड़ा कराने का कोई मतलब नहीं है। हमने मान लिया जो टोटल है यही एक्स ही तो टोटल है, तो वही एक्स की वैल्यू आ गई, बात खत्म। हमें यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आ, कुछ लोगों के मन में हो रहा होगा कि सर अभी सौ परसेंट का मल्टीप्लाई कराएंगे क्या, नहीं, क्योंकि हमने ये मान लिया ना कि टोटल इतने थे एक्स और वही एक्स की वैल्यू ही अस्सी हजार आई है, ठीक है। अब जब अगर आप अस्सी हजार का इतना परसेंट इतना परसेंट इतना कैलकुलेट करोगे तो ये छह हजार एक सौ बीस आएगा, है ना। चलो आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह, एक चुनाव में तीन उम्मीदवार थे, ए, बी और सी योग्य मतदाता में से 10 परसेंट ने मतदान नहीं किया, 10 परसेंट लोगों ने मतदान नहीं किया, ठीक है। मतदान करने वाले में से 45 परसेंट ने ए को, 35 परसेंट ने बी को और शेष 20 परसेंट ने सी को दिया। देखो यहाँ पे अब साफ साफ बोला है तो हम लिख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है, यहाँ पे सी है, और इन्होंने ये बोला है कि मतदान करने वालों में से 45 ने ए को, 45 परसेंट लोगों ने ए को और 35 परसेंट लोगों ने बी को। अब यहाँ पे हमें तीनों परसेंट दिया तो हमें कोई मतलब ही नहीं दस परसेंट दे या ना दे, है ना। और उसके बाद क्या है, बीस परसेंट जो बचे हुए हैं वो सी को मिल जाते हैं, ठीक है। और उसके बाद ए को मिले तीस परसेंट वोट और बी को मिले बीस परसेंट वोट, बाद में अमान्य माने गए, बाद में देने के बाद में अमान्य माने गए। यानी कि क्या बोला इन्होंने, इन्होंने ये बोला ए को मिले हुए तीस परसेंट वोट और बी को मिले हुए बीस परसेंट वोट बाद में अमान्य है। क्या है बाद में, बाद में अमान्य है, यानी ए को मिले हुए तीस परसेंट, इसका तीस परसेंट और इसका इसका बीस परसेंट, ये अमान्य है। और सी के बारे में तो कुछ बोला ही नहीं है। तो पैंतालीस का तीस परसेंट कितना हो जाएगा मेरे दोस्त, बताओ जरा। अगर आप पैंतालीस का तीस परसेंट निकालते हो, एक जीरो ये खत्म, पांच तिया पंद्रह का पांच, चार तिया बारह एक तेरह, बताओ ऐसा ही होगा, आ, पांच तिया पंद्रह पांच, चार तिया बारह एक तेरह, है ना, तेरह पॉइंट फाइव आएगा क्या? ये आया तेरह पॉइंट फाइव परसेंट, बताओ आया कि नहीं आया? परसेंट क्यों आया? क्योंकि यहाँ भी परसेंट था और ये वाला परसेंट खत्म हुआ, एक परसेंट बचा है, ठीक है भाई। चलो अब पैंतीस का बीस परसेंट निकाल लो, थर्टी फाइव का अगर आप बीस परसेंट निकालते हो तो निकालो जरा, पैंतीस दूनी सत्तर यानी सात आया क्या, यहाँ पे सात परसेंट आया क्या, है ना, हमने सही लिखा, पैंतालीस है, पैंतीस है और बीस है, तीस परसेंट वोट आ, बाद में अमान्य माने गए। अच्छा चलो हम एक काम ये करते हैं ना, हमने यहाँ पे ये उल्टा कर दिया, हमने अमान्य निकाल दिया है ना, बीस परसेंट वोट क्या है अमान्य, हमने अमान्य निकाल दिया। नहीं, हमें क्या है, आ, हमें वैध निकालना है, वैध वोट अधिक मिले तो सी को कितने वैध वोट मिले, हमें वैध निकालना है, तो हमें ये नहीं करना है, है ना। चलो छोड़ो इसको, ये नहीं करना। हमसे अगर अवैध वोट पूछता है तो हम अवैध करते हैं, लेकिन नहीं, हमसे वैध पूछा ना, इस बात पे नजर रखनी है, वैध वोट है ना। देखो तो 30 परसेंट वोट और बीस परसेंट वोट बाद में अमान्य हुए हैं। बताओ जरा, अगर ये मतलब कि इसको 45 मिले, भाई आपको जितना मिला वो आपके लिए अपने आप पे हंड्रेड परसेंट होगा कि नहीं होगा, और उसमें से बोला जाए कि भाई तीस परसेंट आप दे दो तो आपके पास बचा कितना, सत्तर, यानी इसका जो सत्तर परसेंट होगा वो मान्य है, वो वैध है, है ना। और इसमें से बीस यानी बीस चला गया तो बचा अस्सी परसेंट जो कि वैध है यानी कि मान्य है। बात आप समझे कि नहीं समझे? यानी जो अमान्य उसको हटा दो, बचा कितना सत्तर, जो मान्य था बीस हटाया हमने, बचा अस्सी जो कि मान्य था, ठीक है। चलो अब निकाल दो जरा इसका, पैंतालीस का सात पना पैंतीस का पांच और सात छह को अट्ठाईस, इकतीस, यानी इकतीस पॉइंट फाइव परसेंट, इकतीस पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है।
इसका देखते हैं जरा, आठ पंचालीस का जीरो और आठ थ्री का चौबीस, चौबीस और चार अट्ठाईस, यानी कि अट्ठाईस परसेंट आएगा। ये कितना आएगा, आ, ये आया हमारे पास अट्ठाईस परसेंट, ठीक है। और ये तो अपने आप पे हंड्रेड परसेंट है, इसमें तो हमें कोई दिक्कत ही नहीं है, इसके बारे में कुछ बोला ही नहीं है, है ना। आगे पढ़ते हैं आगे, जबकि सभी सी के लिए डाले गए वोटों को वैध माना गया। सी वैध है, कोई बात नहीं, सी के हंड्रेड परसेंट पूरे वैध है, बीस के बीसों परसेंट, ठीक है। यदि ए को बी से आठ सौ बयासी वैध वोट अधिक मिले हैं, देखो अब हमने ये जो निकाला ये वैध वोट है, क्योंकि तीस परसेंट अवैध थे तो सत्तर वैध थे, तो ये वैध का है जो है परसेंट है, ठीक है। अब देखो जरा कि ए क्या बोला, ए को बी से, ए को जो है वो बी से आठ सौ बयासी वोट वैध वोट अधिक मिले हैं, और यहाँ पे कितना अधिक है ये बताओ जरा। वैसे अगर हम बोले तो आठ सौ बयासी वोट अधिक है, जबकि यहाँ पे कितना अधिक है अट्ठाईस और थ्री पॉइंट फाइव अधिक है, है ना। तो यहाँ से वैल्यू आएगी एक की। फिर हमसे क्या बोला है, सी को कितने वैध वोट मिले, तो सी को भाई पूरे वैध है, बीस के बीसों परसेंट वैध है, तो भाई हम यहाँ पे बीस का मल्टीप्लाई करा देंगे, ठीक है। ये फाइव है, यहाँ पे हम बीस का मल्टीप्लाई करा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से हम हटाएंगे, एक जीरो बढ़ाएंगे, पाँच से काट दिया जाएगा, पाँच से सात बार, और ये पाँच को बीस चालीस बार, फिर ये सात से कट जाएगा क्या, एक बार देख लेते हैं काट के, सात एक कम सात बचा एक, सात दूनी चौदह, बचा कितना चौदह चार सात छंग बयालीस, ठीक है कट गया, अच्छी बात है। आ, तो छः दूनी बारह, यानी कि छः दूनी बारह और बारह दूनी चौबीस, नहीं बारह दूनी चौबीस, बारह चौको अड़तालीस और ये पचास, है ना, यानी इतना आएगा ये पाँच हजार बीस, ये आ गया सी को, है ना। सी को कितने वैध वोट मिले, सी को पांच हजार बीस वैध, है ना। कोई दिक्कत नहीं थी, आराम था, समझाने में आपको टाइम लगा, है ना, क्योंकि आपको देखो चुनाव वाले क्वेश्चन में काफी ज्यादा आपको कंफ्यूजन रहता है। जो कल की क्लास देख लेंगे बेसिक, भाई मेरे उन्हें कोई कंफ्यूजन नहीं आएगा, ये बात आप गांठ बांध लेना, जो कल की क्लास देख लेंगे, है ना, ठीक है। यहाँ पे हमसे वैध, यहाँ पे कोई दिक्कत ही नहीं थी, हमें इस दस परसेंट का कोई रोल ही नहीं था, क्योंकि हमने क्या किया, हमें उन्होंने सीधा बोल दिया कि भाई जो है हमने इतने इतने दे दिए, अब आप निकाल लो, कोई बात नहीं है, तो वो निकल गया, ठीक है, समझ गए। अगर हमसे हंड्रेड परसेंट पूछता तब हमें हमारे लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, क्योंकि ये कितना था भाई चालीस तीस सत्तर अस्सी, और ये तो अपने आप पे हंड्रेड था, है ना, यानी हमें दस परसेंट और बढ़ाने पड़ते तब हमें हंड्रेड परसेंट मतदाता मिलते, है ना, बस इतनी सी बात थी। चलो ठीक है भाई, ये बात आप समझ गए, आ जाओ आगे। तीन प्रत्याशियों पी क्यू और आर ने एक चुनाव में भाग लिया। पी ने क्यू से पैंतीस परसेंट अधिक और आर को क्यू से पंद्रह परसेंट मत अधिक प्राप्त हुए। चलो यहाँ पे हम डायरेक्ट कर लेते हैं कि भाई पी है, क्यू है और आर है। तो इन्होंने बोला क्या है कि पी ने क्यू से पैंतीस परसेंट वोट अधिक, देखो क्यू से ही दोनों की तुलना हुई है, तो हमने क्यू को सौ माना तो ये एक सौ पैंतीस हुआ, ये 135 परसेंट हुआ, ये अगर 100 परसेंट है तो ठीक है। उसके बाद फिर क्या बोला, पी ने आर को आ, नहीं आर को क्यू से 15 परसेंट अधिक, आर को क्यू से 15 अधिक, यानी 115 परसेंट है ना। अब देखो जरा यहाँ पे कुछ डिवाइड हो सकता है क्या, तो अभी डिवाइड कर लो, ठीक है। आ, अभी डिवाइड हो सकता है क्या पांच से, बताओ जरा, अभी यहाँ पे कुछ डिवाइड हो सकता है क्या, बोलो मेरे भाई, बोलो मेरे दोस्त, कुछ डिवाइड हो सकता है यहाँ पे अभी, बोलो, ठीक है। पांच से डिवाइड हो सकता है क्या, पांच दूनी दस बचा तीन, सात पना पैंतीस, ठीक है, सत्ताईस परसेंट रेशियो में। पांच से डिवाइड हो जाएगा बीस बार, बीस परसेंट, ठीक है। पांच दूनी दस बचा एक, पांच तीन पंद्रह, तेईस परसेंट, ठीक है। ये हमारे पास आ गया बीस पर सत्ताईस परसेंट, बीस परसेंट और कितना तेईस परसेंट। बात आप समझ गए, या आप ऐसे ना माने तो आप सीधे से ही परसेंट आप देखो, वैसे भी परसेंट कट जाएगा ना यार, तो परसेंट हम हटा देते हैं। चलो आ, कितना था यहाँ पे, पांच दूनी दस और सात पना पैंतीस, सत्ताईस था, यहाँ पे बीस था, यहाँ पे ट्वेंटी थ्री था, है ना। परसेंट क्यों हटेगा, आपने रेशियो में अच्छे से पढ़ा रखा है, क्योंकि ये बटे में आएंगे तो परसेंट कट जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद है, यदि 90 परसेंट मतदाताओं ने मतदान किया हो और कोई अमान्य या अवैध मत ना डाले हो तो मतदाता सूची में, अच्छा सॉरी यहाँ पे कुछ है, पी ने आर को, पी ने आर को दो हजार चार सौ बारह मतों से पीछे छोड़ा है। पी ने आर को, देखो पी ने आर को कितने से, 2412 से पीछे छोड़ा है, जबकि अगर यहाँ पे देखें तो चार से पीछे छोड़ा है। ये बात तो ठीक है, एक की वैल्यू मिले। अब 90 परसेंट मतदाताओं ने मतदान किया हो और कोई अमान्य व वैध मत न डाला हो तो मतदाता सूची में मतदाताओं की संख्या कितनी होगी। अब एक बात जरा समझो, यहाँ पे ये जो आप निकाल रहे हो, ये तो आप यहां से निकाल रहे हो, यानी ये किसकी वैल्यू है बताओ जरा, है ना। क्या है, यदि 90 परसेंट लोगों ने मतदान किया हो, यानी ये कितने लोग हैं जो आपको रेशियो दिया गया, ये 90 परसेंट का रेशियो है, क्योंकि 90 परसेंट लोगों ने मतदान किया है, 10 परसेंट ने नहीं किया है, और हमसे उन्होंने पूछा है सूची में मतदाताओं की संख्या, यानी उन्होंने टोटल पूछा है। बात को समझना जरा, है ना। तो हमने क्या किया यहाँ पे दो सौ, दो हजार चार सौ बारह को चार से डिवाइड करेंगे और हम इसका अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो किसकी वैल्यू मिलेगी, देखो जरा, आ, दो दो चार दो छह, है ना, और यानी ये कितना है भाई, सत्तर है क्या, बीस दो दो चार दो छह और ये सत्तर है क्या ये। अगर हम इसमें सत्तर का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये नाइन्टी की वैल्यू आएगी, नाइन्टी परसेंट की। ऐसा क्यों? क्योंकि इन्होंने बोला यदि नाइन्टी परसेंट मतदाताओं ने सिर्फ मतदान किया है, यानी ये जो मतदान हुआ है ये नाइन्टी परसेंट लोगों ने किया है, है ना। तो जब आप इसको कैलकुलेट कर रहे हो तो यहां से जो वैल्यू आएगी वो हमें, हम इनका जब टोटल करेंगे तो वो नाइन्टी परसेंट आएंगे, है ना। वो दस परसेंट का कुछ लेना देना नहीं होगा, नाइन्टी परसेंट आएगा। तो अगर हम डायरेक्ट यहाँ पे कर सकते हैं, कि पहले हम इसका भाग देंगे, सत्तर का मल्टीप्लाई कराएंगे तो नाइन्टी परसेंट की वैल्यू आएगी, फिर उसको हम नाइन्टी से भाग देंगे, है ना, फिर उसको हम नाइन्टी से भाग देंगे तो यहीं पे भाग देते हैं और फिर हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करा देंगे। बात बोलो सही है कि नहीं, बात सही है कि नहीं भाई? आपको क्या मिलेगा, नाइन्टी परसेंट लोगों ने मतदान किया है तो आपको नाइन्टी परसेंट ही तो मिलेंगे, आपको नाइन्टी परसेंट मिले। तो आपने क्या किया, एक की वैल्यू ये, तो इन सब की वैल्यू कितनी, आप सत्तर का गुणा कराओगे तो वहां से वो मिलेगा नाइन्टी परसेंट। तो फिर उसमें आप नब्बे का भाग देते, इतना सब करने के बाद फिर नब्बे का भाग देते और सौ का गुणा कराते। तो हमने पहले ही कर दिया नब्बे का भाग सौ का गुणा। अब सीधे से डिवाइड कर लो इसको, कोई दिक्कत ही नहीं है। आ, एक जीरो से इसका एक जीरो हटा दो और चार से कैंसिल हो जाएगा क्या, छः चौके चौबीस, जीरो और चार तीन बारह, ठीक है। और फिर क्या है, नौ से कैंसिल होगा क्या, नौ नौ छः का चौवन, नौ सत्ते तिरसठ, हाँ ठीक है, नौ छक्के चौवन, बचा हमारे पास छः, नौ सत्ते तिरसठ। फिर अब ये किससे कैंसिल होगा मेरे दोस्त, बताओ जरा। अब नीचे तो कुछ नहीं बचा ना, ठीक है, कोई बात नहीं है। तो हम इसका डायरेक्ट मल्टीप्लाई करा देंगे, sixty seven into seventy into ये टेन है, सात सत्ते उनचास। अब जिसके लास्ट में नौ हो और दो जीरो हो वही वाला आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, है ना। सात सत्ते उनचास, सात छह बयालीस, और बयालीस और चार हासिल का छियालीस, यानी छियालीस नौ सौ आपका आंसर है, छियालीस हजार नौ सौ। कोई दिक्कत हुई नहीं दिक्कत हुई भाई। देखो जितने चुनाव में जितने मतदाता मतदान करेंगे वही तो निकल के आएंगे, क्योंकि दस परसेंट का वहां कोई खेल ही नहीं है। नाइन्टी परसेंट ने मतदान किया तो नाइन्टी परसेंट है। तो हमें हंड्रेड परसेंट करने के लिए जो भी यहाँ से कैलकुलेट होकर वैल्यू आएगी उसमें नब्बे का भाग देते, सौ का गुणा कराते, हमने करा दिया, हमारा आंसर हम आपके सामने है। ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। ये सूची में मतदाताओं की संख्या है, ठीक है। तो अब वहां पे जो नाइन्टी परसेंट आते वहां पे हमने हंड्रेड का मल्टीप्लाई कराया, हमारे पास सारा कुछ आ गया। चलिए आगे बात करते हैं। एक सौ चौदह नंबर पे राजू, रवि और अशोक में चुनावी मुकाबला हुआ, डाले गए पांच परसेंट मत अवैध निकले, ठीक है। राजू को कुल मतों का तीस परसेंट मिलता है और रवि, देखो अब इसको हम क्या कर सकते हैं, जब हमसे बोल दिया कुल मतों का तो हम यहाँ पे चैन रूल लगाएंगे, यानी हमने माना कि हंड्रेड परसेंट वोटर थे जिसमें से पांच परसेंट ने नहीं दिया है, यानी नाइन्टी फाइव लोगों ने दिया, नाइन्टी फाइव परसेंट ने दिया, ठीक है भाई मेरे, कितने नाइन्टी फाइव लोगों ने तो दिया ना, बताओ जरा इतना, ठीक है। चलो नाइन्टी फाइव परसेंट लोगों ने दिया। फिर बोला कुल मतों का तीस परसेंट रवि को, आ, कितना, राजू को। अब देखो राजू, रवि और अशोक है, चलो अच्छा हाँ ठीक है, तीन लोग हैं तो हम लिख लेते हैं ना यहाँ पे, राजू है और कौन है, रवि है और कौन है, और है हमारे पास अशोक जी, ठीक है। तो अब देखो जरा क्या हुआ है कि राजू को जो वोट मिला है वो राजू को कुल मतों का तीस परसेंट मिला है, ठीक है, राजू को कुल मतों का तीस परसेंट मिला, रवि को कुल मतों का बत्तीस परसेंट मिला, कुल मतों का है ये सब, है ना, इसका वैलिड का नहीं है, कुल मतों का है। और विजेता को सबसे कम मत प्राप्त करने वाले व्यक्ति से इतने आ, मत अधिक प्राप्त हुए हैं। अब देखो जरा, विजेता को सबसे कम, राजू को इतने मिलते हैं, रवि को इतने मिल जाते हैं, अशोक के बारे में तो कुछ चर्चा ही नहीं की, तो बचे हुए अशोक को मिलेंगे। अब देखो हमने क्या आपको बताया था जब हमने कल कॉन्सेप्ट बताया था, तो आपको ये बताया गया था कि भाई जब ऐसा बोले कुल मतों में तो ठीक है, उसको तो लिख दो भाई, हाँ ठीक है कुल मतों में, लेकिन अब देखो जो बचा हुआ व्यक्ति आएगा उसको कितने मिलेंगे, तो इनको जरा जोड़ो, तीस और तीस साठ बासठ। इस बासठ को कहाँ घटाते हैं, जो बचा हुआ निकालने के लिए, लूजर को निकालने के लिए हम बासठ को घटाएंगे इन वैलिड वोट में, है ना, हम हंड्रेड में नहीं घटाते। ये चीज, यही चीज मेन है यहाँ पे, कुल वोट के केस में यही चीज मेन है कि भाई आप इतना कार्ड बांध लो, जब भी कुल वोट बोले ना तो ठीक है, जब वो बोला कुल वोट का इतना मिला, ठीक है हमने दे दिया इतना, कोई बात नहीं है, बात समझो। लेकिन फिर जो बचा हुआ व्यक्ति निकालने के लिए हम क्या करते हैं, इनवैलिड वोट में से घटाते हैं, ये हमेशा याद रखना। तो 95 में से अगर आपने इनको घटाया तो 5 में से 2 गया 3, ठीक है, 9 में से 6 गया 3, यानी कि कितना, 33%। बताओ, है ना। अब ये लूजर हो सकता है, विनर भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि कितना परसेंट वो आता है, है ना। तो कितना आया भाई आपके पास, यहाँ पे आपके पास आ गया तो 33%, ठीक है। फिर क्या हुआ है कि विजेता को सबसे कम मत प्राप्त करने वाले व्यक्ति से इतने मत अधिक मिले हैं, यानी कितने अधिक मिले हैं, 5136। किससे, विजेता को सबसे कम मत प्राप्त करने वाले से। तो यहाँ पे एक्चुअली में कितने मिले हैं ज्यादा, 3 मिले हैं, ठीक है। डाले गए मतों की कुल संख्या ज्ञात करो। अब देखो जरा, यहाँ पे आपको ज्ञात करना है डाले गए मतों की कुल संख्या, तो आप किसका मल्टीप्लाई कराओगे बता दो जरा। आप यहाँ पे सीधा सा हंड्रेड का मल्टीप्लाई करा दो, क्योंकि हंड्रेड का यहाँ पे इसलिए हम मल्टीप्लाई करा दे रहे हैं क्योंकि कुल मतों से बोला था हमें, यहाँ पे ऐसा नहीं बोला वैलिड से, वैलिड से बोला होता तो यहाँ पे हम पहले वैलिड आता, समझ रहे हो ना, वैध बोला होता तो वैध आता, फिर हम उसमें हंड्रेड का मल्टीप्लाई कराते, लेकिन ये कुल वोटों का है तो हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करा देते हैं। तीन से भाग देंगे, आ, तीन एक कम तीन बचा दो, सात त्रिक इक्कीस, फिर तीन एक कम तीन, तीन दूनी छः, डबल जीरो है क्या आंसर में, सत्रह बारह डबल जीरो आपका आंसर हो गया, सत्रह बारह डबल जीरो, कुल मतों की संख्या सत्रह बारह डबल जीरो। अब यहाँ पे हमने इसलिए कुल मत ले लिया क्योंकि वो कुल मतों से ही बोला है। देख देख रहे हो क्वेश्चन, देखो जरा आपको दिखा देते हैं, क्वेश्चन को समझो। यहाँ पे क्या था कि 90% मतदाताओं ने मतदान किया है, यानी उन्होंने साफ साफ बोला 90% ने मतदान किया, यानी आप जो भी कैलकुलेशन कर रहे हो ना वो 90% है। तो 100% करने के लिए उसमें 90% का भाग देंगे तब 100 करेंगे ना, बात समझ गए। चलो इसके आगे अगर क्वेश्चन में आपको समझाते हैं तो देखो जरा यहाँ पे क्या था, आ, यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही था क्या, आ, यहाँ पे तो ठीक है, यहाँ पे कोई केस ही नहीं था, मतदान करने वालों में से 45 को इतने मिले, इतने को इतने मिले, यहाँ पे तो कोई केस ही नहीं था।
थ्री पॉइंट टू आया था। यहाँ पे तो कोई ऐसा केस ही नहीं बना था। यहाँ पे देखें क्या वैलिड, यहाँ पे भी कोई वैसी बात नहीं थी। चलो, है ना, तो हम यहीं पे आ जाते हैं, है ना। तो बात आपके पास क्या बनती है, जब अगर वैलिड वोटों में से दिया जाता है मतदान, तो जो वैलिड होंगे कैलकुलेट में वही परसेंट आएगा। बात आप समझ रहे हैं, ठीक है। चलो अब देखो जरा, जब आपने क्या किया, कुल मतों का दिया गया, यहाँ पे सीधा कुल मत दिए गए हैं, कुल हंड्रेड परसेंट में दिए गए, इसलिए वो अपने आप पे हंड्रेड परसेंट है, बस हंड्रेड का मल्टीप्लाई कराओ आ गया। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि नाइन्टी परसेंट दिए गए, इतने दिए गए, उसने बोला ना कुल मतों का, तो कुल मतों का ही है वो, ठीक है। बात आप समझ गए, इसलिए सत्रह बारह आपका आंसर है। आ जाओ आगे एक सौ पंद्रह नंबर पे, एक चुनाव में आठ परसेंट मतदाताओं ने अपना मत नहीं डाला, दो उम्मीदवारों ने चुनाव लड़ा, जिसमें जीतने वाले उम्मीदवार को कुल मतों का अड़तालीस परसेंट मत मिले और वह इतने मतों से चुनाव जीत गया। चुनाव में मतदाताओं की कुल संख्या ज्ञात कीजिए, यह देखते हुए कि डाले गए सभी मत वैध थे। ठीक है, आठ परसेंट मतदाताओं ने मतदान नहीं किया है कुल मतों का, ठीक है। देखो हम मानेंगे कि भाई हंड्रेड परसेंट वोट थे, जिसमें से आठ परसेंट ने नहीं दिया है, यानी कि नाइन्टी टू परसेंट लोगों ने वोट दिया है और यही हमारे लिए वैलिड वोटर हैं। ध्यान समझना। फिर क्या बोला, जिसमें जीतने वाले उम्मीदवार को कुल मतों का अड़तालीस परसेंट मिला है, कुल मतों का अड़तालीस परसेंट मिला है, इसको जीतने वाले को, विनर को अड़तालीस परसेंट कुल मतों का मिला। अब लूजर को कितना मिलेगा, तो इसका फार्मूला आपको बताया गया था, लूजर बराबर वैलिड वोट माइनस का विनर। वैलिड वोट है 92 माइनस का 48, 12 में से 8 गया आपके पास 4, 8 में से 4 गया 4, यानी इसको मिला 44 परसेंट, है ना। आप एक चीज गांठ बांध लो, जब भी कुल मतों से बोलेगा, जैसे पीछे में बोला गया कुल मतों का मिला, तो भाई कुल मतों का एक को 48 परसेंट वोट मिल गया है, तो दूसरे को कितना मिलेगा, ये हम वैलिड वोट में से घटा के पता करेंगे, हंड्रेड में से नहीं घटाते, वैलिड वोट में से, बस इतनी सी बात है, यही मुद्दे की बात है, इसको पकड़ लो। जब भी कुल मत बोले कुल मतों का मिला, ठीक है, जिसको जितना मिलता जाए आप देते जाओ, जो बचा हुआ पता करना पड़े तो भाई क्या करो आप उसको उसको वैलिड वोट में से घटा के पता करोगे। जैसे हमने यहाँ पे किया था, इनको दोनों को दे दिया था कुल मत का, इसका पता करना था, हमने इन दोनों को जोड़ा, वैलिड में से घटाया तो ये आया था। बस यही चीज यहाँ पे भी है, बस यही पॉइंट आपको पकड़ना है, आप यहीं पे फंसते हो, है ना, कि इसमें क्यों घटाया जा रहा है। इसमें इसलिए घटाते हैं क्योंकि भाई हम एक फॉर्मूला है कि भाई लूजर बराबर वैलिड वोट माइनस का विनर, ठीक है, बात आप समझ गए। अब इसके पीछे का इतिहास बहुत लंबा है, वो नहीं समझो तो बेहतर है। चलो आ जाओ, अब यहाँ पे अड़तालीस परसेंट इतना आ गया। अब देखो जरा, और वो इतने मतों से चुनाव जीत गया। देखो ये जो जीता है ये कितने, यहाँ पे अगर देखें तो एक्चुअली में चार का अंतर है, ठीक है। चुनाव में मतदाताओं की कुल संख्या सीधे हंड्रेड का मल्टीप्लाई कराओ आप, चार का यहाँ पे सीधा घटाओ पच्चीस, है ना, तो पच्चीस से कम पच्चीस का पाँच आएगा और लास्ट में दो जीरो आएंगे, कई सारे ऑप्शन है। फिर पच्चीस से कम पच्चीस और दो सत्ताईस, यानी सत्ताईस हजार पाँच सौ आपका आंसर बी नंबर, सत्ताईस हजार पाँच सौ आपका आंसर है ना। अब यहाँ पे कुल मतों से वोट डाला है तो सीधा कुल मत ही आ रहा है, बस इसलिए हमने ऐसा किया। लैंग्वेज को पकड़ो, प्रैक्टिस करो, उसको सीखो क्या हो रहा है, है ना, तब आपको समझ में आएगा। और देखो एक चीज है, आ, एक टीचर आपको उतनी चीजें बता सकता है जितना वो कर रहा है, जो उसके सामने परिस्थितियां आ रही हैं। अगर आपके सामने परिस्थितियां आ रही हैं उनसे खेलना सीखो, उनसे निपटना सीखो, है ना, समझ रहे हो। जब हम भी पढ़ रहे थे तो हमें भी यहाँ पे चुनाव वाले क्वेश्चनों में काफी सारी दिक्कत थी, है ना। और आपको एक्चुअली बता दें कि जिस दिन मैंने पढ़ा था चुनाव वाला, उस दिन मतलब कि अपने आप को सेटिस्फेक्शन नहीं मिला कि यार यार कुछ मजा नहीं आ रहा, मतलब ऐसा क्यों लग रहा है कि नहीं हम पकड़ नहीं पा रहे, पीछे की कहानी नहीं पकड़ पा रहे हैं। बात समझ रहे हो, हम पीछे की कहानी नहीं पकड़ पा रहे हैं। तो फिर ये हुआ कि यार आ, चलो थोड़ा सा यूट्यूब पे देखते हैं, थोड़ा सा बुक आ, मतलब कुछ करते हैं, खोजबीन करते हैं। फिर खोजबीन की गई, है ना। आप आप मानोगे नहीं कि जब कम से कम हमने आठ नौ जगह से बुक से, टीचर से आठ नौ घंटे उस पर बात हुई, सिर्फ इन क्वेश्चन के लिए आठ नौ घंटे हमने क्या किया, उसके लिए पढ़ाई की, उस पर रिसर्च किया, उसकी खोजबीन की, तब जाके हमें मिला जो कल आपको निचोड़ बताए थे तीन तरीके, वो वहीं से मिला, है ना। तो मिल गया वो। और उसके बाद आप यकीन नहीं मानोगे, जिस दिन मैंने ये क्वेश्चन पढ़ा था उस दिन नींद नहीं आ रही थी कि भाई यार कुछ सेटिस्फेक्शन नहीं आया जो आज हमने पढ़ा, नींद नहीं आई थी। लेकिन जैसे ही दूसरे दिन सुबह से लेकर दोपहर दो बज गया था इनको खोजने में, और जैसे ही दो बजे पता चला हाँ अब क्लियर है, है ना। दो घंटे इतनी अच्छी नींद आई थी, क्या मालूम, है ना, इतना बढ़िया नींद आई थी। तो आप पढ़ो, आप ऐसे मत पढ़ो कि हमें रटना है, आप पढ़ो अपने सेटिस्फेक्शन से। आप पढ़ रहे हो, अगर नहीं समझ में आ रहा आप उसको कमेंट करो, पूछो, है ना। चुनाव का एक टाइप अलग से हम करा देंगे कि चुनाव वाले क्वेश्चन, है ना, थोड़ा सा और अच्छे खासे क्वेश्चन ढूंढ के चुनाव वाले निपटा देंगे, ठीक है, परेशान मत होना। लेकिन हाँ, जो चीज ना है उसको कमेंट करो, आप उसको तब तक खोजो जब तक आपके पास क्या ना हो, आप जब तक उसे सेटिस्फाइड ना हो जाए। बात आप समझ रहे हैं कि नहीं? सेटिस्फेक्शन बहुत ज्यादा जरूरी है और आपको बेचैनी होगी जो लोग एक्चुअली में पढ़ते हैं, है ना। आप देखो एक चीज, आप हमेशा ऐसा करो, आप इस तरीके से पढ़ो ताकि आप दूसरे को समझा सको, है ना। जब इस तरीके से पढ़ोगे तो आपको क्या करोगे, आप उसमें मेहनत करोगे। आप ऐसे मत पढ़ो कि बस हमें एग्जाम निकाल के बैठ जाना, यार अपने अंदर क्वालिटी होनी चाहिए, हर एक चीज को पढ़ो तो ऐसे पढ़ो दूसरे को हम पढ़ा सके। तो क्या होगा भाई मेरे, आप अपने आप पे अच्छा खासा उस पर रिसर्च करोगे, क्योंकि हमें उसको बताना है, ठीक है। अब देखो जैसे कोई टीचर बताता है तो भाई वो कहीं ना कहीं से पढ़ा है, उसने सीखा है। अगर वो इतना बोल पा रहा है तो उसने उस पर रिसर्च की है कि भाई मुझे बच्चों को पढ़ाना है, मुझे बच्चों को सिखाना है। वही चीज आप करो, कुछ नहीं होता ज्यादा उसमें, है ना। बस हमें सोचना होता है आखिर हो क्या रहा है, उस पैटर्न को पकड़ना होता है। तो समझो, उस लैंग्वेज को समझो, है ना, ठीक है भाई। चलो 115 नंबर हो गया, आते हैं 116 नंबर पे। दो उम्मीदवारों के बीच एक चुनाव में पराजित उम्मीदवार ने पड़े हुए वैध मतों का 42% हासिल किया और वह आ, मतलब आ, कितने से भाई, छिहत्तर लाख आ, नहीं सात हजार अड़सठ है ना, सात लाख अड़सठ हजार चार सौ मतों से चुनाव हार गया। यदि आठ लाख आ, नहीं बयासी हजार पांच सौ साठ मतों का को अमान्य घोषित कर दिया गया और बीस परसेंट लोगों ने अपना मत नहीं डाला, तो अमान्य मत लोगों द्वारा नहीं डाले गए मतों मतों के कितने प्रतिशत थे। अब देखो जरा एक चीज यहाँ पे समझो, क्या पूछा है आपसे, यदि मतों को अमान्य घोषित किया गया है, जो कितने हैं बयासी हजार पांच सौ साठ वोट हैं जो अमान्य घोषित किए गए, तो बोला है अमान्य मत लोगों द्वारा नहीं डाले गए मतों के कितने प्रतिशत है। अमान्य मत लोगों द्वारा नहीं डाले गए, यहां नीचे क्या आएगा, नहीं डाले गए का कितना प्रतिशत है, जिसका पूरा होता है उसको हम नीचे रखते हैं ना, बस इतना सा, इतना लिख लो साइड में, फिर चलते हैं आगे। देखो होता क्या है, आपके पास हंड्रेड परसेंट तो होता है चुनाव, मतलब मतदान होता है, लेकिन यहाँ पे एक है कि बीस परसेंट लोगों ने अपना मत नहीं डाला है, यहाँ नीचे दे रहा है। तो क्वेश्चन को एक बार पूरा पढ़ा करो तो आपके माइंड में हिस्ट्री बनेगी। तो बीस परसेंट अगर आप हटा दोगे तो अस्सी परसेंट में से ही हमें पूरा खेल करना है। हमें किसमें से ही करना है, हमें हमें पूरा खेल इन अस्सी परसेंट में से ही करना है। बताओ जरा, ठीक है। और क्या हुआ, पड़े हुए वैध मतों का बयालीस परसेंट हासिल किया। देखो एक व्यक्ति ऐसा है जो वैध मतों का बयालीस परसेंट हासिल करता है, बात को समझना जरा, एक व्यक्ति ऐसा है जो बयालीस परसेंट हासिल करता है, तो बचा हुआ व्यक्ति कितना हासिल करेगा जरा बता दो, ठीक है। बचा हुआ व्यक्ति कितना हासिल करेगा जरा ये अपने दिमाग से बताओ, ठीक है, बोलो जरा अपने दिमाग से बताओ। अगर वो वैध मतों का बयालीस परसेंट हासिल करता है, यहाँ पे अब कुल मत वाला कोई खेला नहीं है, यहाँ पे वैध मतों वाला है, तो देखो जरा वैध मतों का इतना पाता है और वह सात लाख अड़सठ हजार मतों से चुनाव हार गया। समझ रहे हो बात को, वो इतने से चुनाव हार गया, यानी कि ये लूजर है, इतना तो आपको उन्होंने हिंट दे दी है, तो आपको बताना है विनर कौन है, बात समझ रहे हो। तो देखो बयालीस परसेंट उसने हासिल किया है चुनाव में, और उसने क्या किया, सात लाख अड़सठ हजार और चार सौ साठ लाख अड़सठ हजार चार सौ मतों से चुनाव को हार गया है, ठीक है, कोई बात नहीं, वैध मतों में ही उसको मिला है, वो इतने से हारा है। अब यहाँ मतलब टोटल की बात नहीं की है, हार जीत कहां से डिसाइड हो रही है, इन वैध मतों से डिसाइड हो रही है। आप इस बात को पकड़ो, वैध मतों से ही हार जीत डिसाइड होगी कि नहीं। भाई आप एक गांव में रहते हो, वहां पे बोला गया भाई बीस परसेंट जो लोग हैं उन्होंने वोट डालने ही नहीं गए, वो वो वोट डालने ही नहीं गए, है ना, ये तो बोला बीस परसेंट लोगों ने अपना मत नहीं डाला है, तो भाई वो जो अस्सी परसेंट वही तो हंड्रेड परसेंट माने जाएंगे, जो वैलिड वोट है उन्हीं से ही तो हमारा फिक्स होना है हार जीत, है ना। तो अगर ये अपने आप पे हम इसको थोड़ी देर के लिए हंड्रेड परसेंट मान लेते हैं, ये कल आपको सारा कुछ समझाया गया है, है ना, तो अगर इसमें से बयालीस परसेंट गया तो बच्चा हमारे पास कितना, अट्ठावन परसेंट इसको मिला।
है ना। और इनके बीच का अंतर कितना है भाई, इनके बीच का अंतर है सोलह, है ना। तो ये जो वैल्यू है अड़सठ चार सौ, तो इसको अगर आप सोलह से भाग करोगे, ठीक है, बात आप समझ रहे हो, अगर इसको आप सोलह से भाग करते हो तो आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा ये अस्सी परसेंट। क्या मिलेगा, वैलिड वोट मिलेंगे। बात आप समझ रहे हो कि नहीं। लेकिन आपको बताना क्या है, बीस परसेंट लोगों ने मत नहीं डाला तो अमान्य मत लोगों द्वारा नहीं डाले गए मतों के कितने परसेंट हैं, आपको ये बताना है मेरे दोस्त। तो जरा खोजो इस पे, जरा देखो आप क्या कर सकते हो, आप क्या कर सकते हो। देखो आप ये कर सकते हो यहाँ पे कि इनका आप सोलह परसेंट, आप सोलह परसेंट निकालो, यानी सोलह निकालो तो क्या आएगा आपको यहाँ से, क्या मिलेगा आपको, मिलेगी ये अस्सी परसेंट की वैल्यू। किसके मिलेगी, ये अस्सी परसेंट की वैल्यू मिलेगी, है ना। किसकी मिलेगी ये, ये मिलेगी अगर आप इनका सोलह निकालते हो, यहाँ पे हंड्रेड करते हो तो ये किसके मिलेगी वैल्यू, ये ये अस्सी परसेंट की वैल्यू है। किसकी वैल्यू है मेरे भाई, ये अस्सी परसेंट की वैल्यू है। देखो जरा आप बात को समझो कि यहाँ पे क्या हो रहा है। अस्सी परसेंट में जो ये सोलह परसेंट है ना, अस्सी परसेंट का जो सोलह परसेंट होगा यही हार जीत तय करेगा कि नहीं करेगा, है ना। कैलकुलेशन आसान करने का तरीका देखो, दिमाग देखो, कैलकुलेशन हम आसान कैसे करते हैं, इस बात को जरा समझो, है ना, कि हम कैलकुलेशन कैसे आसान करेंगे। देखो हम अगर यहाँ पे दस परसेंट डायरेक्ट लेते हैं तो वो अस्सी परसेंट निकल के आएगा, फिर हम उसमें अस्सी का भाग देंगे, हंड्रेड का मल्टीप्लाई कराएंगे, तब वो जाके हमें क्या निकल के आएगा, तब वो जाके हमारे हंड्रेड परसेंट निकल के आएंगे। निकल के आएंगे कि नहीं, तब वो हमारे क्या निकल के आएंगे, तब वो हमारे हंड्रेड परसेंट निकल के आएंगे, है ना। लेकिन हम क्या करते हैं कि अगर हम ये दिमाग लगा लें कि ये जो अस्सी परसेंट है, इनका ये जो सोलह परसेंट है ना भाई, अस्सी का ही तो ये सोलह परसेंट है, अस्सी के बीच में ये सोलह परसेंट की गैपिंग तो है। अगर हम अस्सी का सोलह परसेंट निकाल लें तो हमें ये पता चल जाएगा कि कितने की गैपिंग हो रही है अस्सी परसेंट में, अस्सी का सोलह परसेंट यानी कि सोलह बटे में सौ, है ना। और आठ संग अड़तालीस का आठ, आठ एक कम आठ चार बारह, यानी कि बारह पॉइंट आठ परसेंट, बारह पॉइंट आठ आएगा कि नहीं भाई। अस्सी परसेंट है भाई टोटल, देखो यहाँ पे अस्सी परसेंट था, ठीक है, अस्सी परसेंट था, और अस्सी परसेंट में क्या हो रहा है, ये दस परसेंट की वजह से ही ये लोग क्या हो रहे हैं, इतने हो रहे हैं। तो हमें ये निकालना पड़ेगा यहाँ पे, हमें इसलिए हमें यहाँ पे मतलब कि हंड्रेड परसेंट वोट इसलिए निकालने पड़ेंगे क्योंकि यहाँ पे ये बोला है तो अमान्य मत जो है, है ना, जो अमान्य मत है उन अमान्य मत लोगों द्वारा नहीं डाले गए मतों के कितने प्रतिशत हैं, तो हमें यहाँ पे नहीं डाले गए मत चाहिए, हमें नहीं डाले गए मत चाहिए, यानी ये बीस परसेंट लोग चाहिए। समझे कि नहीं इसको, इस टेक्निक को समझे आप कि नहीं? यानी अमान्य घोषित कर दिया गया, इतने इतने वोट तो अमान्य है, ठीक है, लेकिन ये जो अमान्य घोषित किया गया ये नहीं दिए गए का कितना परसेंट है? तो भाई नहीं दिए गए तो बीस परसेंट है, लेकिन हमें तो बीस परसेंट चाहिए ना। तो आप बीस परसेंट कब निकाल सकते हो, बात को समझना। आपके पास हंड्रेड परसेंट वोट थे, ये बीस परसेंट नहीं दिए गए। चैन रूल का एक ही फायदा होता है, वो ये फायदा होता है, इसमें आपको सब कुछ पता होता है। ये हंड्रेड परसेंट है, अपने आप पे कुल मतदाता है, कुल है। ये क्या है, ये जो जिन्होंने नहीं दिया वो है। ये कौन से हैं, ये वैध वाले हैं जिन्होंने दिया है। बात आप समझ गए कि नहीं? यहां से आप सभी निकाल सकते हो, ठीक है। आप अगर 16 का भाग देते हो तो आपको यहाँ से एक की वैल्यू मिलेगी, उसमें 80 का मल्टीप्लाई कराओगे तब आपको ये मिलेगा, फिर आप उसमें 100 का कराओगे तब 100 मिलेगा। लेकिन हमने क्या देखा कि इस 80 परसेंट में से ये जो 16 परसेंट है, इसकी वजह से ही ये अंतर क्रिएट हुआ है हार और जीत का। यानी अगर हम 80 परसेंट का 16 परसेंट निकालते हैं तो 12.8 परसेंट आता है। तो हम एक काम क्यों ना करें कि हम इसको अगर 12.8 परसेंट से हम गुणा करा दें तो एक की वैल्यू मिल जाएगी, है ना, यानी कि 100 परसेंट में कन्वर्ट हो गया। अब हम यहाँ पे 20 का मल्टीप्लाई करा दें। 20 का क्यों करा रहे हैं? क्योंकि 20 लोगों ने वोट नहीं दिया, हमें यही चाहिए, हमने 20 का मल्टीप्लाई करा दिया। बात आप समझ गए कि नहीं भाई मेरे? बात इतनी सी आप समझे कि नहीं समझे? बोलो। उम्मीद है आप समझ गए होंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी, ठीक है। चलो तो अब इसका निकाल लो जरा। अब आपको इसको डिवाइड तो करना पड़ेगा मेरे भाई, एक हटाओ यहाँ जीरो लगाओ, ठीक है। आ, चार से डिवाइड होगा क्या? चार तीन बारह, चार दूनी आठ, चार से इसको डिवाइड करो, आ, चार एकम चार बचा तीन, नौ चौके छत्तीस, चार दूनी चार दूनी आठ, चार एकम चार, इतना आया। अब ये कितने से डिवाइड हो सकता है? आठ से डिवाइड हो जाएगा क्या? आठ चौको बत्तीस, आठ से इसको डिवाइड करो जरा, आठ, आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह, सोलह हुआ, आ, बचा तीन, आठ चौको बत्तीस, आठ चौको बत्तीस, और यहाँ पे कितना है, एक सेकेंड, आठ दूनी सोलह, सोलह और तीन, आठ चौको बत्तीस, ठीक है, और यहाँ पे लगेगा एक जीरो, है ना, तो दस हुआ, तो चार दूनी आठ, आठ हुआ, बचा आ, मतलब कि यहाँ पे दस हुआ, चार दूनी आठ, एक सेकेंड, सात, मतलब चार चौबीस, आपने कितना आठ का भाग दिया, आठ दूनी सोलह, बचा यहाँ पे तीन, आठ चौको बत्तीस, एक है, जीरो लगा के हमने दस ले लिया, तो चार दूनी आठ बचा दो, तो यहाँ पे कितना आया, पाँच आ गया, पाँच चौको बीस, पूरा पूरा डिवाइड हो गया क्या ये, ठीक है। अब अभी भी हम इसको चार से डिवाइड कर सकते हैं क्या?
छः चौके चौबीस, जीरो, फिर से छः चौके चौबीस, बचेगा एक, नहीं अभी ये डिवाइड नहीं होगा ना, अभी तो ये अब डिवाइड नहीं होगा, ठीक है, इतना ही रहेगा ये हमारे पास डिवाइड होके। ठीक है मेरे दोस्त, बताओ ज़रा, इतना ही आएगा ये डिवाइड होके, बोलो ज़रा। हमने डिवाइड तो इसको सही किया है ना, सात छः आठ चार जीरो है और सात छः आठ चार जीरो है, ठीक है। और हम इसको अगर पहले डिवाइड करते हैं किससे, बत्तीस, यानी कि हम डिवाइड करते हैं इसको चार से, है ना। चलो पहले हम इसको डिवाइड करते हैं चार से, तो चार तिया बारह, चार दूनी आठ, चार से हमने डिवाइड किया, चार एकम चार और बचा तीन, नौ चौके छत्तीस, ठीक है, और चार दूनी आठ, चार एकम चार, ठीक है। बत्तीस था, हमने आठ से डिवाइड किया, चार बार गया, आठ से डिवाइड किया अगर हमने इसको तो आठ दूनी सोलह, बचा तीन, आठ चौको बत्तीस, जीरो लगाया, दस हुआ, चार दूनी आठ, आ, अच्छा हम आठ से कैंसिल कर रहे हैं ना भाई मेरे, ठीक है ठीक है, हमने यहाँ पे गड़बड़ की, हम लोग आठ से कैंसिल कर रहे हैं, तो आठ दूनी सोलह हुआ, ठीक है, आठ आठ दूनी सोलह और आठ चौको बत्तीस, ठीक है, जीरो, दस हुआ, आठ दूनी सोलह नहीं होगा यहाँ पे, आठ एक कम आठ होगा, है ना, हम लोग आठ से कैंसिल कर रहे हैं, सॉरी वही मिस्टेक हो रहा था, आठ से कैंसिल किया, आठ दूनी सोलह और तीन आठ चौको बत्तीस, जीरो लगाया, आठ एक कम आठ होगा, ठीक है, आठ एक कम आठ हो जाएगा और बचेगा दो इधर, तो आठ दूनी सोलह और बचा चार, तो इस एक जीरो को हम यहाँ ले सकते हैं ना, तो हम इस एक जीरो को यहाँ कर देते हैं, तो अब चार बचा तो आठ पंच चालीस, इतना आएगा। अब हम चार से हम गुणा करा देंगे, चार से हम इसको डिवाइड कर देंगे पच्चीस बार, यानी हमारे पास है two four zero one two five into twenty five, ठीक है, एक सौ पच्चीस पंचे होता है छः सौ पच्चीस और चौबीस जीरो, चौबीस दूना अड़तालीस, यानी इतना आएगा four eight zero six two five, इतना आएगा क्या? ठीक है भाई, बोलो, चौबीस है, चौबीस दूना अड़तालीस, पच्चीस आया, चार से डिवाइड कर रहे हो पाँच आएगा ना। अच्छा क्या हो रहा है भाई मेरे, यहाँ पे पाँच आएगा, पाँच, हम यहाँ पे पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो छः सौ एक सौ पच्चीस पंचे छः सौ पच्चीस जीरो और फिर पाँच चौको बीस का, पाँच चौको बीस का जीरो और पाँच दो नहीं दस दो बारह, यानी इतना आएगा। यानी नहीं डाले गए वोट कितने आए हमारे पास, नहीं डाले गए वोट आए। चलो हम इसको थोड़ा सा और इधर से कर लेते हैं। नहीं डाले गए वोट हमारे पास कितने थे, आठ दो पाँच छः जीरो, और ये नहीं डाले गए वोट हैं बारह डबल जीरो छः पच्चीस इंटू में इंटू में क्या रहेगा भाई, इंटू में हंड्रेड रहेगा यहाँ पे। आ, नहीं डाले गए, हाँ परसेंट हमें बताना है तो हंड्रेड करना पड़ेगा, हंड्रेड से मल्टीप्लाई। अब इनको ज़रा डिवाइड करो तो आप एक काम देखो, ये ऊपर जीरो हो जाएगा अगर हम बारह से डिवाइड करेंगे, बारह छंग बहत्तर है ना, बारह छंग बहत्तर यानी लगभग ये छः बार जाएगा, छः दशमलव में कुछ कुछ, तो छः दशमलव में एक ही आंसर है, आप इसको कर सकते हो six point eight, six point eight percent. ठीक है, देखो उम्मीद हो है ये बात आपको समझ में आई होगी। क्या थोड़ा कैलकुलेशन में टाइम लगा, वहां पे थोड़ा कंफ्यूजन हो जा रहा था आठ और चार में। देखो दो उम्मीदवार के बीच एक चुनाव में पराजित उम्मीदवार ने पड़े हुए वैध मतों का बयालीस परसेंट पाया है, यानी कि कुछ ना कुछ लफड़ा, यानी ये बीस परसेंट लोगों ने वोट नहीं डाला है। ठीक है, ठीक है, बीस ने नहीं डाला, अस्सी लोगों ने डाला। हम कैलकुलेशन अब अस्सी पे करेंगे, है ना, हम अस्सी को सौ मान के कर लेते हैं, तो अस्सी में से बयालीस अगर डाले हैं तो अट्ठावन ने नहीं डाला है, यानी अंतर कितने का है, सोलह का है। बात आप समझ गए ना, अंतर कितने का है, सोलह का है। लेकिन मतों से चुनाव वो हार गया, कितना हार गया, इतने मतों से वो चुनाव हार गया। तो आप देखो जरा यहाँ पे बात को समझो कि आप क्या करते हैं, यहाँ पे वो इतने चुनाव से हारा है seven six eight four double zero से, अंतर हमारे पास सोलह का है, तो अस्सी परसेंट क्या आप ये करते तो सोलह से पांच बार कैंसिल होता, सोलह पचाई अस्सी हो जाता। हम इसमें पांच का गुणा कराते भाई मेरे, है ना, पांच का हम मल्टीप्लाई कराते, जो आता हमारे पास मान लो कि जीरो, पांच चौक बीस जीरो, आठ पंच चालीस दो बयालीस, छह पंचे तीस और चार चौंतीस, सात पना पैंतीस और तीन अड़तीस, इतना आता हमारे पास अड़तीस बयालीस ट्रिपल जीरो, है ना, इतना हमारे पास आता अस्सी परसेंट। अब हम क्या करते इसमें ये अस्सी परसेंट की वैल्यू आई, अब हमें निकालना होता हंड्रेड परसेंट, तो हम क्या करते हैं इसमें अस्सी का भाग दे के मल्टीप्लाई हंड्रेड का करते। अब हम इसमें अस्सी का भाग देते मल्टीप्लाई हंड्रेड का करते, तब वो हंड्रेड परसेंट आता और फिर हम उसका बीस परसेंट निकालते जो हमने यहाँ पे किया, है ना। यानी कि फिर हम क्या करते हैं, देखो फिर हम क्या करते हैं, फिर हम करते हैं वहां पे भाग देते हैं अस्सी का और हंड्रेड से हम मल्टीप्लाई करा देते हैं। बात आप समझ गए ना, ठीक है। चलो बात आपको उम्मीद है ये बात समझ में आई होगी, ठीक है। चलिए, है ना, जैसे कि हमने देखो पीछे किया था ना, पीछे क्वेश्चन में हमने किया था, आपको समझा देते हैं। कोशिश यही रहेगी कि आपको पूरा पूरा समझा दिया जाए। आ, ये देखो, है ना, यहाँ पे यहाँ पे हमारे पास क्या था, हमने चार से भाग दिया, ये वैल्यू सत्तर की थी। फिर हमने क्या किया, सत्तर था ये, लेकिन हमें एक्चुअली में नब्बे है, हम नब्बे का भाग दे के सौ का करेंगे। वही सेम चीज वहां पे भी है, वही सेम चीज हमारे पास यहाँ पे भी था, ठीक है। आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो हमने क्या किया, जो अस्सी परसेंट का जो सोलह परसेंट है वो गैपिंग क्रिएट कर रहा है, तो अस्सी परसेंट का अगर हम सोलह परसेंट पहले ही निकाल लें, मतलब क्या हुआ कि वो है बारह पॉइंट एट, है ना। अस्सी परसेंट का हमने सोलह परसेंट पहले ही निकाल लिया, आ, मतलब कि सोलह परसेंट, तो ये कितना है बारह पॉइंट एट परसेंट। यही यही जो हो जाएगा, अब ये हंड्रेड परसेंट में कन्वर्ट हो गया, टोटल आ गया, तो बारह पॉइंट एट किया, आप सीधे हम बीस का निकाल सकते हैं, ठीक है, सीधे हम बीस का निकाल सकते हैं, क्योंकि हमने अस्सी का सोलह परसेंट ऑलरेडी निकाल दिया है। हमें बाद में वही करना होता, सोलह इंटू अस्सी, लेकिन हमने अस्सी का सोलह परसेंट निकाल दिया, ठीक है। चलो, है ना, आप ज्यादा चर्चा नहीं करेंगे, नहीं आपको कंफ्यूजन होगा। चलिए आगे, एक सौ सत्रह, दो उम्मीदवार पी और क्यू ने एक चुनाव लड़ा, पंजीकृत मतदाताओं में से सत्तर परसेंट मतदाता पी के समर्थक में गए, यदि पी के साठ परसेंट समर्थक और क्यू के, अब देखो जरा, दो उम्मीदवार पी और क्यू है, बात को समझना, दो उम्मीदवार पी और क्यू है, चुनाव लड़ा, पंजीकृत मतदाताओं में से सत्तर परसेंट पी को गए, अगर सत्तर परसेंट पी को गए तो इसको तीस परसेंट गए होंगे, गए होंगे कि नहीं, हंड्रेड परसेंट हुआ, कुछ खराब नहीं हुआ। यदि पी के साठ परसेंट समर्थक और क्यू के तीस परसेंट समर्थकों से उम्मीद की जाती है कि वे उम्मीदवार पी को वोट देंगे। देखो यदि पी के समर्थ पी के साठ परसेंट यानी कि यदि पी के साठ परसेंट यानी कि यहाँ पे पी यानी जो है आपके पास क्या, यानी कि पी बराबर जो सत्तर का साठ परसेंट होगा वो, ठीक है, और क्यू में क्या है, क्यू का तीस परसेंट, क्यू के तीस परसेंट समर्थक, क्यू के तीस परसेंट तो ऑलरेडी तीस ही है भाई मेरे, क्या है क्वेश्चन में दिक्कत तो नहीं है, एक बार हम क्वेश्चन को देख लेते हैं। सत्तर परसेंट मतदाता और क्यू के इतने परसेंट मतदाता, ठीक है, ये सत्तर ये तीस है, पी और क्यू, चलो कोई बात नहीं। चलिए तो ये यहाँ पे हुआ तीस, तीस का हमारे पास तीस परसेंट, ठीक है, है ना। तो तीस का तीस परसेंट क्या होगा भाई, इसका तो हो जाएगा बयालीस, इसका हो जाएगा नौ, यानी कि ये में उम्मीदवार की जाती कि वे उम्मीद पी को वोट देंगे, तो कितने प्रतिशत पंजीकृत मतदाता से उम्मीदवार, यानी कि देखो इक्यावन हुआ ये, इक्यावन, यानी कि इक्यावन परसेंट लोग जो हैं वो क्या करेंगे, इक्यावन परसेंट पंजीकृत मतदाताओं से उम्मीदवार पी को वोट देंगे, है ना, पंजीकृत मतदाताओं में, यानी इक्यावन किसकी वैल्यू है, इस सौ की वैल्यू है पंजीकृत में से, तो हंड्रेड परसेंट क्या है, यानी कि इक्यावन परसेंट, ऐसा इसको बोला गया है ना। ये कैलकुलेशन है इक्यावन परसेंट की, बात आप समझ गए। यानी कि सत्तर का साठ परसेंट लोग किसको देंगे, इस सत्तर परसेंट मतदाता का साठ परसेंट जो होंगे वो बयालीस लोग जो होंगे वो क्या करेंगे, वो देंगे किसको वोट, वो देंगे पी को, ठीक है। और तीस का तीस परसेंट यानी जो नौ लोग होंगे वो भी देंगे हमारे पी को वोट, यानी पूरे इक्यावन वोट मिलेंगे। तो आ, मतलब पंजीकृत मतदाताओं से उम्मीदवार कितना परसेंट वोट पाएगा, प्रतिशत पंजीकृत मतदाताओं से, तो इक्यावन है, पंजीकृत सौ है, सौ में से वो इक्यावन ले जाएगा तो हंड्रेड परसेंट क्या है, इक्यावन परसेंट। बात आप समझ गए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, तो आसान था। चलो एक सौ अठारह नंबर, एक चुनाव में दस परसेंट मतदाताओं ने अपना मत नहीं डाला और साठ मतदाताओं ने मतपत्र को खाली छोड़ दिया। अब देखो जरा इस क्वेश्चन को, इसमें थोड़ा सा दिक्कत होती है कि ये सौ परसेंट लोग थे, दस परसेंट लोगों ने मत नहीं डाला, यानी नब्बे परसेंट लोगों ने डाला, ठीक है, और साठ मतदाताओं ने मतपत्र को खाली छोड़ दिया है, यानी साठ मतदाताओं ने मतपत्र को खाली छोड़ दिया है। यानी अगर हम इसको कहना चाहें तो हम इसको ये भी कह सकते हैं कि नब्बे परसेंट में से साठ लोगों ने क्या कर दिया है, मत को खाली छोड़। इसकी एक शॉर्ट ट्रिक भी है, उसको भी हम देखेंगे, लेकिन हम बेसिक समझ लेते हैं। नब्बे परसेंट में से साठ लोग को अगर हम माइनस कर दें तो क्या हो जाएगा, अब केवल दो उम्मीदवार थे, विजेता उम्मीदवार को मतदाता सूची के सैतालीस परसेंट मत मिलते हैं। देखो मतदाता सूची मतलब टोटल होता है, ये मतदाता सूची होती है, है ना, ये मतदाता सूची होती है जो नाम वाली होती है पूरे हंड्रेड परसेंट। मतदाता सूची का सैतालीस परसेंट मिल जाता है इसको, तो बाकी को कितना मिलेगा, इतने में से हम माइनस करेंगे, तो अगर हम इसमें से हम माइनस करते हैं सैतालीस, तो हमारे पास कितना आएगा भाई, तैतालीस आएगा क्या, बताओ जरा। अगर हम नब्बे परसेंट माइनस साठ में से हम माइनस करेंगे सैतालीस परसेंट, तो यही तो घटेंगे आपस में, तो कितना आएगा, तैतालीस परसेंट आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो हमारे पास कितना आ गया, तैतालीस परसेंट, ठीक है, या तैतालीस माइनस साठ आएगा यहाँ पे, कितना आएगा, तैतालीस परसेंट आएगा, या तैतालीस माइनस का साठ आएगा ना जी, हाँ घटाएंगे तो तैतालीस माइनस साठ आएगा यहाँ पे। यहाँ पे कितना आ गया, तैतालीस परसेंट, माइनस का साठ, ठीक है। चलो तो क्या हुआ है, आ, और उसे अपने प्रतिद्वंदी से 308 मत अधिक मिले हैं। सूची में मतदाताओं की संख्या कितनी है? प्रतिद्वंदी से जो है 308 मत अधिक मिले हैं। तो अब जरा अगर हम यहाँ पे देखें कि ये कितना अधिक है, बताओ भाई मेरे, ये कितना अधिक है, बताओ जरा, बताओ मेरे भाई। तो ये तो हो गया हमारे पास क्या, इसको हम बोल देते हैं कि भाई ये विनर है, ये लूजर। ध्यान से समझ, जिसको नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, अभी समझाते हैं। विनर है ये लूजर है। अब हमें क्या करना है कि प्रतिद्वंदी से मतदाताओं को 308 मत अधिक मिले हैं, तो देखो वहां पे 308 मत अधिक मिले हैं, जबकि हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे इनका अंतर लेंगे, है ना। तो अगर हम क्या करते हैं, सैतालीस परसेंट माइनस का तैतालीस परसेंट, है ना, ये ब्रैकेट खोलेंगे अगर हम माइनस वाला, चलो ऐसे कर देते हैं, तो ये आएगा सैतालीस परसेंट माइनस का तैतालीस परसेंट बराबर में ये चला जाएगा उधर, जाएगा कि नहीं, ये माइनस का यहाँ पे पहली बात तो प्लस होगा, प्लस का साठ होगा बराबर में तीन सौ आठ, प्लस का साठ होगा बराबर में जाएगा कितना, तीन सौ आठ, ठीक है। बताओ अब क्या होगा, ये आठ उधर चला जाएगा, साठ उधर चला जाएगा, तो अगर हम इसमें से साठ घटाते हैं तो भाई देखो साठ जाएगा तो हमारे पास कितना बचेगा भाई, दो सौ आठ उधर चला गया तो हमारे पास बचा कितना, बावन, पचास उधर गया दो अड़तालीस, दो सौ अड़तालीस, और यहाँ पे अंतर कितने का है, चार का। ये दो सौ अड़तालीस जो है ये चार के बराबर है, है ना। तो सूची में मतदाताओं की संख्या कितनी होगी, केवल दो उम्मीदवार थे, विजेता उम्मीदवार को मतदाता सूची का सैंतालीस परसेंट मिला, यानी ठीक है कोई बात नहीं, हम डायरेक्ट हंड्रेड का मल्टीप्लाई करा सकते हैं। चार से भाग देंगे, सात चौक अट्ठाईस, चार दूनी आठ, यानी सात हजार दो सौ थे, है ना, इतना ही आएगा क्या, सात का भाग देंगे चार का, अच्छा छः आता है ना, छः चौके चौबीस, यानी बासठ आएगा, बासठ डबल जीरो, ठीक है, सिक्स टू डबल जीरो हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखो जिन्हें समझ में नहीं है बात को समझो, दस परसेंट मतदाताओं ने अपना मत नहीं दिया, नाइन्टी परसेंट लोगों ने दिया, और साठ मतदाताओं ने मतपत्र को खाली छोड़ा। देखो दस परसेंट ने वोट नहीं दिया, नब्बे ने दिया, नब्बे में से साठ ने, तो नब्बे परसेंट में साठ घटाएंगे अगर, तो वो क्या हुआ कि अब हमारे पास ये वैलिड वोट है, ये अब वैलिड वोट है, क्योंकि हमने साठ और हटा दिए, नब्बे परसेंट में साठ हटा दिए तो वैलिड वोट बचे। अब हुआ क्या, केवल दो उम्मीदवार थे, विजेता उम्मीदवार को मतदाता सूची का सैंतालीस परसेंट मिला है, टोटल का सैंतालीस परसेंट इसको मिला है, तो बचे हुए को कितना मिलेगा, इसमें से हम सैंतालीस को माइनस करेंगे, जब हम इसमें से सैंतालीस को माइनस करेंगे तो हमारे पास कितना बचेगा, तैतालीस माइनस का साठ।
कितना बचेगा, 43 माइनस का 60 बचेगा। ठीक है, बच गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो आगे क्या हुआ, और उसने अपने प्रतिद्वंदी से 308 अधिक मत प्राप्त किए, यानी इनके बीच में जो अंतर है वो 308 का है। तो हमने क्या किया, अगर हम इन दोनों को घटाएंगे, है ना, इन दोनों को अगर हमने घटाया तो 308 का अंतर हो गया हमारे पास, आंसर आ गया। ठीक है, बताओ जरा, इतनी बात आप समझ गए, बोलो। ठीक है, अब देखो ये आप भाग दे के कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं, इसको यहाँ से साफ करते हैं। अब देखो होता क्या है शॉर्ट तरीका कि ये जो 60 मतदाता है ना, इसको 308 में से घटा दो तो 228 बचेगा। ठीक है, अब देखो जरा 90 में से तैतालीस सैतालीस लोगों को इधर, तो बचे कितने, 43%, अंतर कितने का, 4% का, तो ये बराबर किसके हो जाएगा, 228 के। तो अगर 228 4 के बराबर है तो 100% क्या आप बता दोगे, 6200 आंसर। ये शॉर्ट तरीका है इसका है। वही चीज देखो हम करते क्या है, हमने यहां से क्वेश्चन को उठाया है, यहां से शॉर्ट तरीके में, इसमें है ना, ये एक्चुअली में थोड़ा सा ठीक है लेकिन हम बेसिक करें ज्यादा बेहतर है। ये शॉर्ट तरीका हमने यहां से उठाया कि हमने क्या किया, 60 को हमने क्या कर दिया, टोटल में से घटा दिया। बात आप समझ गए। 60 को हमने क्या किया कि जो 308 मत अधिक मिले हैं वो क्या है, 60 को हमने पहले वहां घटा दिया, है ना, क्योंकि हम बाद में घटाते ही हैं। ठीक है, फिर हमने क्या किया, जो मिला हुआ है उसको उसको हम वैध मत जितने उनमें से देखा हमने नब्बे वैध मत है, क्योंकि दस परसेंट नहीं दिए, नब्बे दिए, तो नब्बे में से सैंतालीस उधर गया आ, तो तैतालीस बचा, तो सैंतालीस और तैतालीस के बीच का अंतर चार, चार बराबर दो सौ अट्ठासी, तो हंड्रेड बराबर क्या है ना। जब हमारे पास कुल मतों में से दे दिए जाते हैं वोट तो फिर हमें ये दिक्कत नहीं होती कि वो हंड्रेड परसेंट है क्या, हम डायरेक्ट हंड्रेड का हंड्रेड निकाल सकते हैं, क्योंकि कुल मतों से दिए गए हैं, यानी हम कुल मतों पे खेल रहे हैं, कुल मतों को ही कैलकुलेट कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर वैलिड मत का बोला होता तो हम यहाँ पे नब्बे की वैल्यू आती, वो बात आप समझ गए। ठीक है, तो आज की क्लास में इतना ही, आगे की बातें हम लोग करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। क्लास अगर अच्छी लगी है, क्वेश्चन अगर समझ में आया है तो एक बार क्लास को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।